Hello hi Rani's kitchen के favourite YouTube family and friends, आप मुझे तो पहचानते ही होंगे, मैं हूँ आलू। मैं बहुत बिज़ी रहता हूँ, मुझे हर किसी से मिलने जाना होता है, कभी-कभी तो कोई मुझसे भी मिलने आ जाता है। हो गया तुम्हारा इंट्रो, चलो ठीक है। मैंने आलू को छील लिया, दो पीसेस में कट कर लिया और बीच से थोड़े-थोड़े कट्स लगाए हैं हर आलू पे। वो इसलिए कि इस पे जो स्पाइसेस है वो अंदर तक चले जाएं और आलू से अच्छी तरह से मिल जाएं। सब आलूओं को धो लेते हैं। देखिए इनसे कौन मिलने आ रहा है। बैंगन, बेगुन, बहुत सारे गुणों वाला। इसके भी मुंह दिखाई कर देते हैं। आलूओं के साथ इसे भी धो लेते हैं। तो जी हम बना रहे हैं roasted aloo baigan. सबसे पहले हम एक बड़ा सा पैन लेंगे। कोई भी रोस्टेड चीज़ बनानी हो तो खुला बर्तन होना चाहिए। उस पर ऐड करेंगे सरसों का तेल। और सरसों के तेल के फ़ायदे तो आपको पता ही हैं। कभी भी आपने आलू, भिंडी, बैंगन, करेला बनाना है तो सरसों तेल में ही बनाइए। गरम हुआ, इस पे ऐड कर दी हल्दी और नमक। ये कोई न्यू रेसिपी नहीं है, आपने कई बार बनाई होगी, पर इस तरीके से आपको एक बार ज़रूर बनानी है। इसे मिक्स कर देंगे। और सरसों के तेल का एक बेस्ट इलाज है, अगर आपके बॉडी में कहीं पे भी पेन है तो आप सरसों का तेल लगाइए, पेन किलर नहीं खानी है। अब एक एक करके सारे आलूओं को ऐड कर देंगे। जो साइड हमने कट किया था ना, उसे नीचे की ओर रखना है। सेट हो जाओ, सेट हो जाओ। फ्लेम मीडियम रखनी है, इसे पकने दीजिए। जब तक ये पक रहे हैं हम बैंगन को भी काट लेते हैं। इसे भी दो पीसेस में कट करके बीच से कट्स लगाने हैं। आपके साथ भी ऐसा हुआ होगा कि जब भी आपने बैंगन खरीदे होंगे, दिमाग में एक बात आई होगी, कहीं ही ख़राब तो नहीं निकल जाएगा। मेरे साथ तो ना ये हमेशा होता है। इस बार भी देखिए, दो तो मैंने कट कर लिए, जब थर्ड वाला कट किया तो, तो क्या देखिए क्या हुआ।
अभी आपको दिखाते हैं। फेंको फेंको, इसे भी उठा के फेंको, तुझे नहीं बनाना, कीड़े लगे हुए थे इस पे। चलिए बेचारे रह गए हम दो हमारे दो। अब आलूओं को पलटी करेंगे। और ना आपको पता है ये सफ़र के लिए बेस्ट रेसिपी है, क्योंकि रोस्टेड चीज़ें जल्दी ख़राब नहीं होती हैं। बच्चों के लिए आप टिफ़िन में भी इसे बना के दे सकते हैं। सारे आलू पलट के साइड हो गए वेलकम करने के लिए बैगन का। बैगन भी वेट कर ही रहा था, आ जाइए। चलिए आलू फैमिली, तुम तो बड़ी बिग फैमिली हो, हम तो हम दो हमारे दो हैं, थोड़ा सा रख जाओ, हमें भी आने दो, हमें भी थोड़े स्पाइसेस खाने दो, क्योंकि हम आपसे मिलने आए हैं तो जगह तो देनी पड़ेगी। चलिए सारे सेट हो गए हैं, अब सबको रोस्ट होने देते हैं। ये दिखने में ही बड़े होते हैं, अंदर से बहुत सॉफ्ट होते हैं, बहुत जल्दी पक जाते हैं। आलूओं को देखते ही इन्होंने फटाफट अपना रंग बदल लिया और आलूओं जैसे ही हो गए। लग रहे हैं ना दोनों प्यारे प्यारे गोल्डन गोल्डन। अब टेस्ट बढ़ाने आ जाएंगे स्पाइसेस। थोड़ा सा काला नमक, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, थोड़ा सा गरम मसाला और मैडम धनिया पत्ती। फिर इसे पलट देंगे। अब स्पाइसेस तो ऊपर लगे हैं ना, अब इन्होंने पलट के उसे खा लेना है, तभी तो अच्छा वाला टेस्ट आएगा ना, है ना। एक सीक्रेट बताऊं, आलू जब रोस्ट हो जाते हैं ना तो मैंने इसकी चाट बना के कई बार खाई है। इसके ऊपर डाल देंगे दही, इमली की चटनी, प्याज, हरे मिर्च और चाट मसाला। बहुत टेस्टी बनती है, आप ट्राई कर सकते हैं। और अगर आपको ये सिंपल सी टेस्टी वाली रेसिपी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ Rani's Kitchen को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट्स कर दीजिएगा, जिसका मुझे बेसब्री से इंतज़ार रहता है। इन सब ने स्पाइसेस खा लिए, फिर सही से पलटी कर देंगे।
साथ में हम बना रहे हैं चेरो डोडा, सिंधी डिश। घी बनाने के बाद उस पैन पे ऐड करेंगे एक बाउल चावल का आटा, नमक, लाल मिर्च, प्याज, धनिया पत्ती, सबको मिक्स करेंगे। थिक डो बना लेंगे, इसे बेल लेंगे, उठा के तवे पर डाल देंगे। इसे पलटी करने के बाद घी लगा लेंगे और क्रिस्पी क्रिस्पी होते तक फ्राई कर लेंगे। अब इसे खाते हैं आलू बैंगन के साथ।
मजा आया। आपको भी मजा आया? Thank you for watching और रेसिपीज देखते रहिए।